नमस्कार बच्चों, आपका स्वागत है मेरा YouTube channel maths with Amar Jha में। इस वीडियो में हम क्लास टेंथ का MISSION MATHEMATICS का दिनांक 23/11/2023 का worksheet लेकर के उपस्थित हूँ। हमारा आज का टॉपिक है formula of three D solids, जिसको हम क्लास नाइन्थ में भी पढ़े हैं। इसमें, इस चैप्टर में आपको कॉम्बिनेशन ऑफ टू सॉलिड्स आएगा। तो यहाँ पे यदि सॉलिड्स के बारे में जानकारी हो, यानी ठोस आकृतियों की जानकारी हो, उसका फॉर्मूला आता है, तो आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, इस चैप्टर को आसानी से हल कर सकते हैं। तो पहले यहाँ पे दिया हुआ है घनाभ, जिसमें लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई अलग-अलग होती है। लंबाई को एल और ये बी और एल लेंथ हो गया, बी ब्रेथ हो गया और एच हाइट हो गया। तो इसका पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल, जिसको इंग्लिश में कर्व्ड सरफेस एरिया या लेटरल सरफेस एरिया भी कहते हैं, तो ये होता है two into L plus B bracket में और इंटू एच, और total surface area two L B plus B H plus L H, और वॉल्यूम होता है एल बी एच, यानी इसमें पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल दो ब्रैकेट में L plus B into H और संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल two L B plus B H plus L H और आयतन एल बी एच होता है। और इसका विकर्ण जो होता है under root L square plus B square plus H square, ये विकर्ण कहलाता है। यहाँ से शुरू होकर के ऊपर के दूसरे कोने तक। अब अगली आकृति है जिसको घन कहते हैं, इंग्लिश में क्यूब कहते हैं, तो जिसकी सारी भुजाएँ ए लिया गए हैं। तो इसका जो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल सी एस ए होगा फोर ए स्क्वायर, और टोटल सरफेस एरिया, क्योंकि ये सारे एक चतुर्भुज की वर्ग की तरह है, तो फोर ए स्क्वायर इसका कर्व सरफेस एरिया हो गया, और टोटल सरफेस एरिया यानी संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, टोटल सरफेस एरिया जो होता है आ, उसका सिक्स ए स्क्वायर होता है, और आयतन इसका ए क्यूब, और इसका जो विकर्ण डायगोनल होगा वो A square plus A square plus A square का रूट यानी रूट थ्री ए होता है। अब अगली आकृति है बेलन, जिसको सिलेंडर कहते हैं इंग्लिश में।
उसका यहाँ पे देखिए इसमें एक तो ऊंचाई होती है, ये ऊंचाई हो गया हाइट, और ये रेडियस त्रिज्या, और ये तिर्यक ऊंचाई लेटरल सरफेस, लेटरल हाइट या स्लेंट हाइट कहते हैं। तो इसका जो C S A curve surface area होता है पाई आर एल, जहाँ एल की वैल्यू होता है H square plus R square. तो उसको यदि एच दिया, एच निकालना हो तो under root L square minus R square, या आर निकालना हो तो under root L square minus H square की तरह से निकालेंगे। और total surface area pi R L, ये तो हो गया कर्व सरफेस एरिया, और नीचे की आकृति सर्कल का है तो पाई आर स्क्वायर, तो दोनों में पाई आर है तो पाई आर कॉमन ले लीजिए, तो pi R common L plus R. और इसका आयतन होता है, वॉल्यूम होता है one by three pi R square और H, pi R square H, one by three pi R square H. अब अगला आता है हेमिस्फेयर और स्फेयर। तो पहले स्फेयर की बात करें जिसको हिंदी में हम गोला कहते हैं, तो इसकी त्रिज्या आर है, इसमें एक ही सरफेस होता है, टोटल सरफेस एक ही फेस होता है, तो four pi R square total surface area कहें या कर्व सरफेस एरिया कहें तो दोनों एक ही आता है। और वॉल्यूम होता है, आयतन होता है four by three pi R cube. इसी तरह हेमिस्फेयर में देखिए, एक तो हो गया ये वाला हिस्सा कर्व सरफेस एरिया, तो इसका आधा होता है तो टू पाई आर स्क्वायर, और ऊपर वाला भी एक सर्कल होता है पाई आर स्क्वायर और जुड़ जाएगा तो ये हो जाता है three pi R square total surface area. और इसका वॉल्यूम होता है two by three pi R cube. ये कुल छह आकृतियाँ हैं जिसके कॉम्बिनेशन से आपको चैप्टर नंबर ट्वेल्व के जो सवाल आएँगे इसमें से कोई दो आकृतियों को आपस में मिला करके पूछा जाने वाला है। अब कुछ कर, एक दूसरे में कन्वर्ट करना भी होता है, तो एक सेंटीमीटर स्क्वायर बराबर हो गया हंड्रेड मिलीमीटर स्क्वायर, क्योंकि सेंटीमीटर इंटू सेंटीमीटर है, तो एक सेंटीमीटर में क्या होता है दस, एक सेंटीमीटर में एक सेंटीमीटर बराबर में दस मिलीमीटर होता है, दस एम एम, तो दस एम एम इंटू दस एम एम मल्टीप्लाई करेंगे तो हंड्रेड एम एम स्क्वायर हो जाएगा। इसी तरह एक मीटर स्क्वायर में टेन थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर, और एक हेक्टेयर बराबर में होता है यही टेन थाउजेंड मीटर स्क्वायर।
और वॉल्यूम निकालना है, ये तो एरिया से संबंधित हो गया, वॉल्यूम को लीटर में चेंज करना है कई बार, तो वन थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब बराबर में वन लीटर या वन मीटर क्यूब बराबर में थाउजेंड लीटर, एक किलो लीटर बराबर में थाउजेंड लीटर है होता है। उम्मीद है समझ में आएगा। अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें।